मुल्ला नसीरूद्दीन की हाजिर जवाबी। एक बार मुल्ला नसीरूद्दीन ने एक आदमी से कुछ उधार लिया था। मुल्ला समय पर उधार चुका नहीं पाया और उस आदमी ने इसकी शिकायत बादशाह से कर दी। बादशाह ने मुल्ला को दरबार में बुलाया। मुल्ला बेफिक्री के साथ दरबार पहुंचा। मुल्ला के दरबार पहुंचते ही वह आदमी बोला, बादशाह सलामत, मुल्ला ने बहुत महीने पहले मुझसे 500 दीनार बतौर कर्ज लिए थे और अब तक नहीं लौटाए। मेरी आपसे दरख्वास्त है कि बिना किसी देरी के मुझे मेरा उधार वापस दिलाया जाए। यह सुनने के बाद मुल्ला ने जवाब में कहा, हुजूर, मैंने इनसे पैसे लिए थे, मैं यह बात मानता हूँ और मैं उधार चुकाने का इरादा भी रखता हूँ। अगर ज़रूरत पड़ी तो मैं अपनी गाय और घोड़ा दोनों बेचकर भी इनका उधार चुकाऊंगा। तभी वह आदमी बोला, यह झूठ कहता है हुजूर, इसके पास न तो कोई गाय है और न ही कोई घोड़ा। अरे इसके पास ना तो खाने को है और न ही एक फूटी कौड़ी है। इतना सुनते ही मुल्ला नसीरूद्दीन बोला, जहांपनाह, जब यह जानता है कि मेरी हालत इतनी खराब है तो मैं ऐसे में जल्दी इसका उधार कैसे चुका सकता हूँ? जब मेरे पास खाने को ही नहीं है तो मैं उधार दूंगा कहाँ से? बादशाह ने यह सुना तो मामला रफादफा कर दिया। अपनी हाजिर जवाबी से मुल्ला नसीरूद्दीन एक बार फिर बच निकलने में कामयाब हो गया।